अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel Sadiya easy recipe. आज आप लोगों के लिए बहुत ही एक मज़े का recipe लेके आ गई हूँ। इसको जो है एक नाश्ता या फिर आप लोग फ्लावर समोसा कह सकते हैं। ये बनाना बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है। रमज़ान भी आना स्टार्ट हो रहा है फ्रेंड, तो रमज़ान में ज़रूर इसको आप लोग बना सकते हैं। तो चलिए इसका डो तैयार करते हैं। उसके लिए एक कप मैंने आटा ले लिया है, एक चम्मच नमक, एक चम्मच कलौंजी, उसके साथ एक चम्मच सफ़ेद तिल और जो है डाल देती हूँ एक पिंच हल्दी पाउडर और उसके साथ एक चम्मच तेल और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। इन सभी को पहले सबसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है, मोयन देना है। उसके बाद धीरे धीरे करके इसके अंदर पानी डालते जाना है और इसका जो है एक हार्ड वाला डो तैयार करना है। डो को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, सॉफ्ट डो बनाओगे तो आप लोगों का जो है फ्लावर की जो पापड़ी रहता है वो अच्छी तरह से नहीं बनेगा। तो इसीलिए जो है आप लोगों को ये चीज़ का ध्यान देना है। थोड़ा थोड़ा कर कर के पानी डाल के एक थोड़ा हार्ड सा डो बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो है डो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो डो को इतना हार्ड बनाना है ताकि आप लोग जैसे इसको इस तरीके का तोड़ेंगे तो थोड़ा सा खिंचाव आना चाहिए, मतलब जो है आप लोगों का डो बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए डो को अभी साइड में छोड़ देते हैं रेस्ट होने के लिए। तब तक जो है इसका आलू का मसाला तैयार करते हैं। यहाँ पर चार उबला हुआ आलू मैंने ले लिया है और इसको बहुत ही अच्छी तरह से मैंने मैश कर लिया है। आलू का क्वांटिटी इसमें बहुत ही कम लगता है। मैंने चार आलू उबाला था बट मेरे को दो ही आलू लगा है, तो आप लोग जो है मीडियम साइज़ का दो आलू ज़रूर डाल सकते हैं। अभी इसमें डाल देना है आप लोगों को प्याज। यहाँ पर मैंने एक प्याज को लिया है, उसके साथ एक मुट्ठी हरा धनिया। अगर आप लोग प्याज पसंद नहीं करते हैं तो प्याज को आप लोग स्किप कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दिया हूँ लाल मिर्ची पाउडर। आप लोग इसकी जगह पे हरी मिर्ची भी बारीक टुकड़ा हुआ कटा हुआ डाल सकते हैं। अब इस पे डाल देती हूँ थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर। उसी के साथ मैं डाल देती हूँ मैगी का एक मैजिक मसाला, एक पैकेट में डाल रही हूँ। आप लोग इसके बदले में चाट मसाला रहेगा तो आप लोग चाट मसाला डाल सकते हैं, या फिर आप लोग आमचूर पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा tasty बन जाता है। तो चलिए आलू का मसाले को जो है बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जो है आप लोगों को इस आलू का छोटे छोटे बॉल तैयार करना है। तो यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दिया हूँ। नमक डालने के बाद बहुत ही अच्छी तरह से हाथों की मदद से अभी मैं मिक्स कर देती हूँ ताकि ज़्यादा लम्स इसमें आलू में ना रहे। अब आलू में डाल देना है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर आप लोगों के पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप लोग जो है इसमें चावल का आटा ज़रूर मिला सकते हैं। इससे जब आप लोग फ्राई करेंगे आलू, अगर थोड़ा भी जो फ्लावर समोसा है उसमें से तेल अंदर जाएगा तो भी ये आलू बाहर नहीं आएगा। तो इसीलिए जो है आप लोगों को कॉर्नफ्लावर ज़रूर डालना है। इस तरीके का भी छोटे छोटे साइज़ का बॉल आप लोगों को पहले ही तैयार करके रखना है ताकि जब आप लोग समोसे बनाएं तो आप लोगों का जो है बहुत ही ईजी हो जाए।
दूसरी तरफ़ आटा बहुत ही अच्छी तरह से रेस्ट हो चुका है। अभी इसको बेल लेना है तो बेलने के लिए यहाँ पर जो है मैं पहले आटे को तीन डिवाइड में कर रही हूँ। आप लोग जिस तरीके का रोटी चपाती बेलते हैं, दो रोटी का आटा आप लोगों को एक साथ ले लेना है। और गोल जो है लोई तैयार करके आप लोगों को इसको बारीक पतला सा बेल लेना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। इसी तरीके का गोल गोल करते हुए आप लोगों को रोटी को बेल लेना है। इस पर जो है मैं थोड़ा सा ड्राई आटा छिड़क के बेलूँगी ताकि ये बहुत ही इजीली जो है बेल जाए। तो थोड़ा थोड़ा मैं यहाँ पर जो है आटा छिड़क देती हूँ। आटा छिड़क के जो है आप लोगों को इसको बेल लेना है। बिल्कुल पतले सेप का बेलना है। फ्रेंड, इतनी देर तक वीडियो को आप लोगों ने देखा है, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो को अभी तक आप लोगों ने एक लाइक नहीं किया है तो ज़रूर एक लाइक करें और चैनल को साथ ही में सब्सक्राइब करें ताकि बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि इसी तरीके का रेसिपी आप लोगों के पास मिलती रहे। आप जो है देख सकते हैं थोड़ा सा पतला वाला मैं रोटी बेला हूँ, आप लोगों को दिखाई हूँ। अब इस तरीके का टिफ़िन का जो ढक्कन रहता है मैं उससे कट कर रही हूँ। आप लोग कोई भी कटोरी या फिर ग्लास की मदद से कट कर सकते हैं या फिर आप लोग छोटे छोटे पूरी बना के भी छोटे छोटे लोई करके पूरी बना के भी इसको बना सकते हैं। ये बड़ा बड़ा रोटी बना के एक साथ तीन से चार होता है, इसलिए मैं जो है इस तरह के बना रही हूँ। आप लोग जो है छोटे छोटे लोई बना के एक एक करके भी बना सकते हैं। फ्लावर बनाना बहुत ही आसान है, आप लोगों को मैं डिटेल्स में दिखाती हूँ। आप लोग जो है इस स्टेप को आप लोग बहुत ही अच्छे से देखना ताकि आप लोगों का भी फ्लावर बहुत ही अच्छा सुंदर बने। सिर्फ़ इस तरीके का फोल्ड करना है और इधर से थो, थोड़ा थोड़ा आप लोगों को फोल्ड करना है। थोड़ा सा गैप रख के ही आप लोगों को फोल्ड करना है। अब इसको जो है पीछे की तरफ़ पलट देना है और जो आलू का मसाला था उसको जो है बीच में रख देना है। अब थोड़ा सा उंगली में पानी लेके इसके चारों तरफ़ आप लोगों को जो है पानी दे देना है ताकि समोसे या फिर फ्लावर को जो है नाश्ता आप लोगों का फ्राई करते वक्त ना खुले। बहुत ही आसान बनाना है, देख सकते कितना इजी से आप लोगों को समझा रही हूँ ताकि आप लोगों का भी बिल्कुल परफेक्ट बने। दोनों किनारे को लेके इस तरीके का दबा देना है, उसके बाद इस दोनों किनारे को भी इस तरीके का आप लोगों को दबा देना है। इससे जो है फ्लावर बहुत ही इजीली आप लोगों का तैयार हो जाता है। अब आप लोगों को पीछे की तरफ़ से पापड़ी को निकाल लेना है, बहुत ही सिंपली। आप लोग मेहमानों को जो है इस वाले रेसिपी को बना के फ्रीज़र में तीन दिन तक आप लोग जो है स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद कभी भी आप लोगों का मेहमान आया तो आप लोग जो है इस रेसिपी को उनको निकाल के गर्मा गर्म फ्राई करके दे सकते हैं। इतने ज़्यादा tasty लगता है कि यकीन नहीं करेंगे, बच्चे से लेके बड़े सभी को जो है ये फ्लावर समोसा पसंद आएगा। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा इजी है इसको बनाना। चलिए इसी तरीके का अभी जो है स्टेप को फॉलो करते हुए जितना भी है सब उतने को हम बना लेंगे।
सभी समोसे हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। चलिए चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। एक पैन में जो है मैंने तेल बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। गैस को अभी मीडियम फ्लेम कर देना है और एक एक करके सभी समोसे को इसके अंदर डालना है। डाल के आप लोगों को मीडियम फ्लेम करते ही इसको फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा हाई फ्ले हाई फ्लेम पे आप लोग को फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये कच्चा रह जाता है और क्रंची भी नहीं होता। मीडियम फ्लेम पे करेंगे तो आप लोगों का बिल्कुल समोसा जो है परफेक्ट आप लोगों का फ्राई हो जाएगा। देख सकते हैं मैं एक एक करके डाल रही हूँ, जितना भी समोसा पैन के अंदर आ जाएगा मैं उतना ही डाल दूँगी। और थोड़ा थोड़ा करके तेल जो है मैं ऊपर की तरफ दूँगी और जब तक कि समोसे की कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो जाए, ऊपर की तरफ से बिल्कुल वाइटिश टाइप ना हो जाए, तब तक आप लोगों को इसको पलटना नहीं है। जैसे देखेंगे आप लोगों का पूरा ऊपर की तरफ समोसे का कलर चेंजिंग हो चुका है, तब इसको जो है आप लोगों को धीरे धीरे करके पलट देना है। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे और भी है सूजी का कचौरी टाइप मैंने एक नाश्ता दिया था, वो भी आप लोग देख सकते हैं। बहुत ही अलग अलग मेरे चैनल पे recipe है, आप लोग ज़रूर से देख सकते हैं। अब इसको जो है पलट लेना है, एक तरफ से होने के बाद इसको पलटना है और मीडियम फ्लेम करके ही आप लोग को फ्राई करना है। जब तक इसका कलर बिल्कुल चेंजिंग ना हो जाए, लाइट गोल्डन ना आ जाए, तब तक आप लोगों को जो है इसको फ्राई करना है। देख सकते हैं साइड से थोड़ा थोड़ा एक निकल गया है, बट आलू बिल्कुल नहीं निकला है, क्योंकि आलू जब हम लोग आलू का मसाला बनाए थे तब कॉर्नफ्लावर इसके अंदर डाले थे। ये जो है इसका एक फ़ायदा ज़रूर रहता है और आप लोगों के लिए एक टिप्स भी है। कोई भी आप लोग समोसे वगैरह फ्राई करेंगे तो एक चम्मच अगर कॉर्नफ्लावर देंगे तो इस तरीके का हो जाता है। कितना सुंदर लग रहा है, देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये समोसा कचौरी हमारा बन के तैयार हो चुका है। फ्लावर कितना खूबसूरत दिखने में लग रहा है। तो सभी को लेके गर्मा गर्म सॉस या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मिलेंगे इसी तरीके के recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।